वेलकम टू नितिश युनियूर्स यहाँ पर आज हम देखने वाले एमटी चेर टेकनिक बहुत ही इंट्रेस्टिंग है और यह टेकनिक बहुत बार यूज किया जाता है हमारे अंदर जो यहाँएंने चांट होता है इसको डिल € करने के लिए और यह टेकनिक उसके लिए विए यूज होता है जहां हम कौनफलीक को डिजाव्स करना चाहते हमारे कि कर सके बीचरान में बहुत-बार और काम करते हो और जगें । इसको कैसे रिजॉल करना है इस टेकनिक में हम देखेंगे तो स्टार्ट करते जहाफें से करेंगे पहले ऐसा ऐसी टेकनिक जिसमें हम बात कर रहें कि आपका और और की और काका डricså की तो वह प्लेक्क अपको इस प्रोसेस में help करता है तो इसमें overall क्या करना है देखो आप जब उस चेर में बैठते हो तो आपको वह कहते कि imagine करो कि आपके सामने वह person है जिसके साथ आपको conflict है क्योंकि वह person कोई भी हो सकता है आपका boss हो सकता है या कोई ऐसा अदमी जिससे आप directly बात नहीं कर सकते तो आपको imagine करना है कि वह आपके सामने बैटा है बहुत बार हमारा brain ये करने के लिए ready नहीं होता क्योंकि हमें लगता है ये क्या हम time pass कर रहे है इससे क्या होगा actually क्या होगा लेकिन इसके पीछे जो science है वह मैं आपको भी की इमली जैसे में इमली बोलत ही आपके मूह में पाणि आता है लेकिन आपको भी पता है और मुझे भी पता है अपके हाथ में ना मेरे हाथ में तो भी आपके मूह में पाणिआता है मतलब हम किसी चीज को इमेजिन करते हैं तो उस चीज के रिलेटेड बायो केमिकल रियक्शन स्टार्ट हो जाते हैं वर हमारी बॉड़ी हमारा माइड उसको रिस्पॉंस देना स्टार्ट करता है तो वैसे अगर आपने उस पर्सन को सामने रखा तो फिर क्या होगा आपको रियल में लगेगा कि हमारे सामने वो पर्सन है आपको बस स्टार्टिंग में थोड़ा सा अन इजी लगेगा लेकिन जैसे आप स्टार्ट करोगे तो बहुत कुछ अमेजिंग होने लगता है अब आपको exactly क्या करना है आप जब बेटते हो तो आपको जो भी अंदर से आ रहा है जो भी आ रहा है वो उसके साथ बात करना है उसके साथ शेयर करना है कि मेरा point of view क्या रहता है और आपका क्या रहता है problem कहां पर create हो रहा है यह उसको समझाना है आपको इस process में दूसरा भी option हो तो आपको वो समझ के खुद को बताना है कि उसका point of view क्या रहेगा और उस time आपको उसके जैसा बन जाना है आपको खुद के बारे में नहीं सोचना है फिर आपको फिर से switch करना है फिर आप से आप खुद उससे बात करोगे मतलब जैसे लोग देखो चेस खेलते अकेले ही एक बार इस साइड से एक बार दूसरे साइड से सेम आपको करना होता है इसमें यह मैं जो बता रहा हूँ उतना easy नहीं होता उसमें आपको बार-बार help लगती है तो आपके साथ जो psychiatrist रहते वो आपको बार-बार help करते है वो आपको motivate करते कि आप आपका और 100% process में डालो इ इससे होता क्या है पता है कि आपको खुद का और उसका जो relation regarding और detail में पता चलता है और जो psychiatrist आपको help करने वाले उनको आपका problem deeply समझ में आता है तो यह होता है एक जंदल मेटल इसी को कहते हैं empty chair technique लेकिन इस technique का मैंने बस आपको अभी first part बताया अब सबसे important सबसे interesting second part है जि हमें ज सब्सक्राइब कि डीसिज़न लेना चाहते हो लिकिन ले नहीं पाते हो यह करूं वह करूं ये करूं वह करूं दिन से रात हो जाती है फिशो जाते और फिर कल करेंगे लेकिन कल की सुभे उसी conflict के साथ आती है और फिर करने तीन निकल जाता है और मतल reden आपको समझ बस में बेटते हो तो बस का स्पीड फील नहीं होता है ओके वैसे आपके थौट्स जो आपको बार-बार आपके माइंड पे क्लैश कर रहे हैं यह आपको समझ भी नहीं आता क्योंकि वह माइंड आपका ही है तो आपको एक थर्ड कैमेरा लगा के सोचना पड़ेगा किसी की ह लेकिन आपकी वह उस वाली पर्सनल्यक है जो कुछ और चाहती है और यह वाली पर्सनलिटी दूसरा ओप्षन चाहती है फिर आपको भी बात करनीगी उससे अपको दिरे दिरे बात करने की आपका क्या Ŋकला है फिर यह वाला आपका जो पोजिशन है उसको छोड़ो आपका माइंड सेट छोड़ो आपका थिंकिंग छोड़ो फिर दुसरे चैर में जाकर बैठ जाओ बैठने के बाद आपको उस पॉइंट आफ वीव से बात करना है और यह जितना भी कॉन्फिक्ट होता है होने दो हो लेकिन बाद में धीरे-धीरे आपका माइंड किसी एक साइड पर फ्लिफ होने लगता है उदर की तरह जादा जाने लगता है और इससे क्या होता है कि आपको बहुत अच्छे से क्लियारिटी आती है तो यह जो प्रोसेस है साइकेट्रिस के साथ भी किया जाता है यह वाला पहले वाला नहीं बॉल न कि बहुत बाला तो यह प्रोसेस आप कुद भी कर सकते हूँ चाहे किसीकी हप ले सकते हो और जब आपको यह करना है तो उस फ्रेंड को आपको सेंटेंस नहीं बताने उसको fak Adiर को क्या करना है ज्यादा ट्रय करने कि आपको क्या करना है वो यह दोनों भी पॉइंट आफ यू समझ में आ जाते हैं और जब आप प्रोसेस होने के बाद रिलाक्स होके शान बैठते हो तो फिर समझ में आता है यार वो जो सेकंड था ना वो मेरे लिए था ही नहीं मैं अपने आप ही सोच रहा था लेकिन अभी मुझे तो ऐसे बहुत सारे इंपोर्टेंट इंट्रेस्टिंग टेकनिक होते हैं जो हम इस परसनेलिटी डेवलपमेंट के कोर्स में ले रहे तो यह एक टेकनिक था जो मैंने आपको बता है क्योंकि आजकल सबसे बड़ा प्रॉबलम यहीं है कि क्लियारिटी इधर नहीं होती तो फ को लाइक करो शेर करो सब्सक्राइब करो और थैंक यू फोर वाचिंग इस वीडियो और बाए